हेलो दोस्तों, आपका अपने प्यारे चैनल यूनिक garden lovers में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप अपने गार्डन में, container में किसी फ्रूट प्लांट को ग्रो करने की सोच रहे हैं तो यकीन मानिए ये वीडियो आपके लिए ही है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे फ्रूट प्लांट के बारे में बताएंगे जिसे बड़ी ही आसानी से, सरलता के साथ container में ग्रो किया जा सकता है। यह फ्रूट बड़ी ही आसानी से सामान्य जनमानस के पास उपलब्ध होने के कारण इसे गरीबों का सेब भी कहा जाता है। दोस्तों, अब आप जान ही गए होंगे, हम एक guava plant की बात कर रहे हैं। ऐसे guava plant की ऐसी वैरायटी जिसे बड़ी ही सरलता के साथ आप अपने container में लगा सकते हैं। ये है Thailand guava variety. इसे 1 केजी प्लांट भी कहा जाता है। इसके फ्रूट का साइज काफ़ी बड़ा होता है। यह 200 ग्राम से 400 ग्राम तक का हो सकता है। इसका फल जो है सफ़ेद गूदेदार होता है, जो काफ़ी मीठा होता है और इसके अंदर का जो बीज होता है वो बहुत ही छोटा और मुलायम होता है। इसीलिए इस फ्रूट की डिमांड अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में भी काफ़ी है।
दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि guava plant बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। इसे आप बड़ी ही सरलता से ग्रो कर सकते हैं। जब ये ज़मीन में लगा होता है तो इसे इस किसी विशेष देखभाल की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन जब आप इसे अपने टेरिस गार्डन में किसी container में ग्रो करते हैं तो कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना पड़ता है। पहली बात कि जब आप नर्सरी से कोई छोटा प्लांट ले आते हैं guava का, तो ये ध्यान रखिए कि वो प्लांट, प्लांट जो आप नर्सरी से ले आए हैं वो एयर लेयरिंग मेथड से या ग्राफ्टिंग मेथड से तैयार किया हुआ होना चाहिए। सीड से ग्रो किए हुए प्लांट में फ्रूट आने से फ्रूट आने में 5 से 6 साल का वक्त लग जाता है, जबकि यदि आप अपने एयर लेयरिंग मेथड से या ग्राफ्टिंग मेथड से जो प्लांट तैयार किया हुआ होता है उसको ले आते हैं आप, तो वो एक साल या उससे भी कम समय में फ्रूट जनरेट करने लगता है। हाँ दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार उसकी सॉइल मीडिया तैयार की जाए, किस प्रकार उसको fertilizer दिया जाए।
और किस प्रकार से आप उसकी केयर करें तो वो बड़ी ही आसानी से फ्रूट उत्पन्न कर सकता है। तो आज हम आपको guava plant अमरूद की एक Thailand variety आपको सजेस्ट करूँगा, जिसे आप नर्सरी से ले आएँ, उसे लगाएँ। इसे 1kg guava भी कहा जाता है। दोस्तों, इस फ्रूट की खासियत होती है कि यह साल में दो बार फ्रूट जनरेट करता है। पहली हार्वेस्टिंग आप मार्च से अप्रैल के बीच में और दूसरी हार्वेस्टिंग आप जुलाई से अगस्त के बीच में कर सकते हैं। इस फ्रूट प्लांट का जो फ्रूट जनरेट होता है उसकी साइज काफ़ी बड़ी होती है। उसका वजन 200 ग्राम से 400 ग्राम तक हो सकता है। तो दोस्तों, आप इस प्लांट की खासियत है कि ये container में बड़ी ही आसानी से ग्रो हो जाता है। मैंने ये प्लांट नर्सरी से मार्च में ले आया था और अब ये काफ़ी अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है और इसमें काफ़ी ब्रांचेज भी निकल रही हैं। दोस्तों, अब आपने प्लांट का सिलेक्शन कर लिया, अब आपको उस पॉट सिलेक्शन भी करना है। जब आप नर्सरी से प्लांट ले आते हैं तो काफ़ी छोटा होता है, उसको आप किसी भी छोटे container में लगा सकते हैं। कि जब प्लांट आपका धीरे-धीरे बड़ा हो तो उसे आप 20 से 40 लीटर के पॉट में आप लगाइए। जैसा कि मैंने इसे लगाया है, जब मैं इसे ले आया था तो इसे मैंने छोटे से पॉट में लगाया था। अब इसे मैंने 40 लीटर के पॉट में लगा दिया है, जिसमें ये अच्छे तरीके से ग्रो कर रहा है। दोस्तों, अब इसकी जो सॉइल मीडिया होगी वो काफ़ी रिच और ऑर्गेनिक होनी चाहिए, क्योंकि जब यह प्लांट ज़मीन में लगा होता है तो अपना न्यूट्रिशन सब मिट्टी से प्राप्त कर लेता है। लेकिन जब इसे हम container में लगाते हैं तो हमारे द्वारा प्रोवाइड की गई सॉइल मीडिया से ही इसको न्यूट्रिशन मिलते हैं। तो दोस्तों, हमारा जो सॉइल मीडिया होगा वो बहुत ही बढ़िया होना चाहिए, जिससे कि वो प्लांट अच्छे तरीके से ग्रो कर सके और फ्रूट जनरेट कर सके। तो दोस्तों, इसके लिए जो हम सॉइल मीडिया बनाएंगे,
हेलो दोस्तों, अब हमारा जो ये guava plant है, इसका जो हम सॉइल मिक्सचर तैयार करेंगे उसमें 50 परसेंट गार्डन सॉइल और 10 परसेंट रेत और 20 परसेंट हम जो है वर्मी कंपोस्ट और 20 परसेंट काऊ डंग कंपोस्ट को मिलाकर अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और इसमें 100 ग्राम बोन मिल, 100 ग्राम सरसों की खली और 100 ग्राम नीम केक का पाउडर इसमें मिक्स कर देंगे। ये सारा मिक्स हमने इसमें डाल करके अच्छे तरीके से इसको तैयार कर लिया है। इस प्रकार हमारा जो सॉइल मीडिया तैयार होगा वो हल्का और guava plant के लिए बहुत ही उपयुक्त होगा। और इस तैयार सॉइल मीडिया को हम पॉट में भर के नर्सरी से लाए हुए प्लांट को लगा देंगे। अब दोस्तों बात आती है इसके केयर की। इसको साल में तीन बार आप फर्टाइल करें, जिसमें 100 ग्राम सरसों की कली, 100 ग्राम नीम केक और 100 ग्राम बोन मील मिला लीजिए और फिर इसकी मिट्टी में आप डाल दीजिए। साल में तीन बार, तीन तीन महीने के अंतर पर आप इसमें खाद का प्रयोग कर सकते हैं। इससे आपके जो प्लांट है उसमें फ्रूटिंग बहुत ही ज़बरदस्त होगी और आपका प्लांट जो है फ्रूटिंग से भर जाएगा। दोस्तों, अब क्वालिटीदार और ज़्यादा फल प्राप्त करने के लिए आप जो कमज़ोर फल इसमें निकलें उसको आप तोड़ करके हटा दें। उससे क्या होगा कि बाकी बचे हुए फल बहुत ही स्ट्रांग और क्वालिटीदार होंगे।
जब ये प्लांट आप नर्सरी से ले आके पॉट में लगाए लगाते हैं तो उसके करीब 10 से 15 दिन बाद जब प्लांट अच्छी तरीके से आपका सेट हो जाए तो उसकी प्रूनिंग करना ज़रूरी है। प्रूनिंग करने से परिणाम ये होगा कि उसमें से नई-नई शाखाएं निकलने लगेंगी और नई शाखाएं निकलने से आपके प्लांट में फ्रूट भी भारी मात्रा में लगेंगे। जब मैंने नर्सरी से इसको ले आया था तो मैंने इसकी प्रूनिंग कर दी थी और उसका रिजल्ट ये हुआ कि उसमें से नई नई शाखाएं, जिसे हिंदी में कल्ला निकलना भी कहा जाता है, वो सारी ब्रांचेज निकलने लगी और अच्छे तरीके से ग्रो करने लगी। यदि आप अपने प्लांट से काफ़ी मात्रा में फ्रूट प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको इसकी प्रूनिंग करना अत्यंत आवश्यक है।
देखिए, ये Thailand guava variety है, इसे वन के जी प्लांट भी कहा जाता है। अब देखिए, इसमें जो है फल की साइज़ देखिए, ये 200 ग्राम से 400 ग्राम तक का फल की साइज़ होती है। इतने से छोटे से प्लांट में, ये इतने छोटे से प्लांट में ये इतना बड़ा फल लगना इस वैरायटी के प्लांट की खासियत है। देखिए, इसमें फल कितना बड़ा फल लगा हुआ है। अब मैं आपको पास से दिखाता हूँ। देखिए, इस प्लांट को मैंने मार्च के महीने में नर्सरी से ले आया था और इसको मैंने लगाया हूँ और ये अभी इसकी प्रूनिंग भी करूँगा कुछ दिन के बाद। लेकिन इसमें जो फल की साइज़ है बहुत बड़ा, बहुत बड़ी साइज़ का ये है। इसे वन के जी guava plant भी कहते हैं। अब आती है बात इसके रोगों के बारे में। वैसे तो इस प्लांट में जल्दी कोई रोग नहीं लगता, लेकिन कभी-कभी इसमें मिली बग्स और फंगस का अटैक हो जाता है। तो उसके लिए आप बाज़ार से कोई भी फंगिसाइड, सैफ या कोई भी ब्रांड का ले करके इस पर छिड़काव कर दें। उससे क्या होगा कि आपका प्लांट जो है फंगस फ्री रहेगा और आपका प्लांट तेज़ी से ग्रो करेगा। हमारे बताए गए तरीके से यदि आप अपने पॉट में guava का ये प्लांट लगाते हैं तो निश्चित रूप से आपके प्लांट्स में फ्रूटिंग दमदार होगी। और आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।